Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज हम बात करेंगे सांपों के बारे में। सांप एक रेंगने वाले प्राणी हैं, जिनकी लगभग 2500 से 3000 किस्में पूरी दुनिया में होती हैं, मगर सारे के सारे सांप जहरीले नहीं होते हैं। सांप अपनी खुराक रोज़ नहीं लेता, बल्कि यह हफ्ते, महीने या साल में एक ही बार भोजन करते हैं। सांपों को कोई भी आवाज़ सुनाई नहीं देती। सांप बहरे होते हैं। हवा में पैदा होने वाली ध्वनि तरंगों का सांप पर कोई प्रभाव नहीं पड़ता। एक सांप अपने मुंह से तीन गुना बड़े शिकार को खा सकता है। सांप की आंखों पर पलकें नहीं होती हैं। कोई भी सांप बिना छेड़े कभी भी नहीं काटता है। सांप अपने जबड़े के निचले हिस्से को ज़मीन से लगाकर धरती से उठने वाली तरंगों और थोड़ी सी हलचल को महसूस कर लेता है। सांप अपने नाक से नहीं बल्कि अपनी जीभ से सूंघते हैं। अपनी जीभ से सांप आसपास के माहौल का पता लगाते हैं। सांप साल में कम से कम तीन बारी अपनी पूरी चमड़ी निकालते हैं। सांप अपना मुंह 150 डिग्री तक खोल सकते हैं। सांप पानी में अपनी त्वचा से कुछ मात्रा में सांस ले सकते हैं। 70 परसेंट सांप की प्रजातियां अंडे देती हैं, जबकि अन्य 30 परसेंट जीवित बच्चों को जन्म देती हैं। ब्लैक मामा दुनिया का सबसे तेज सांप है। यह 20 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से रेंग सकता है। दुनिया के सबसे छोटे सांप ढाई इंच लंबे हो सकते हैं। कई लोग अक्सर उन्हें केंचुआ समझ लेते। एक आंकड़े के अनुसार भारत में हर साल छियालीस हज़ार लोग सांप के काटने से मारे जाते हैं, जबकि सरकारी आंकड़ा मात्र बीस हज़ार का है। दुनिया के छोटे देश न्यूजीलैंड तथा अंटार्कटिका में स्नेक नहीं पाए जाते। ये थी सांपों के साथ जुड़ी कुछ जानकारियाँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।